हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा RRB NTPC phase seven के एग्ज़ाम डेट्स के बारे में और साथ ही यहां पर दोस्तों देखेंगे RRB GROUP D के एग्ज़ाम डेट्स के बारे में। तो दोस्तों मेरे पास जी न्यूज़ का अपडेट है यहां पर। तो दोस्तों चलिए देखते हैं इसमें क्या कहा गया है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दिया है भारतीय रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी की तरफ से group d के एक लाख पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। इस भर्ती के लिए लगभग दो करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। नीचे देखते हैं दोस्तों क्या कहा जा रहा है, RRB group D exam date. तो दोस्तों इसमें देख रहे हैं आप, रेलवे भर्ती बोर्ड आरआरबी ने बीते गुरुवार को अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर सातवें चरण के लिए एनटीपीसी परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया है। शेड्यूल के मुताबिक RRB NTPC phase seven की परीक्षाएं तेईस, चौबीस, छब्बीस और इकतीस जुलाई 2021 को होंगे। सातवें चरण चरण की परीक्षा में दो दशमलव पाँच लाख से ज़्यादा छात्र शामिल होंगे। आगे देखते हैं दोस्तों आगे क्या कहा जा रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं group d के फ्री ट्रेवल कार्ड डाउनलोड करने का लिंक एग्जाम से 10 दिन पहले जारी किया जाएगा, जबकि अभ्यर्थियों का एडमिट कार्ड एग्जाम से चार दिन पहले जारी किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जिसको भी फ्री ट्रेवल करना है तो उसके लिए जो है डाउनलोड करने के लिए लिंक पर एग्ज़ाम से 10 दिन पहले जो है जारी कर दिया जाएगा और एडमिट कार्ड जो है एग्ज़ाम से चार दिन पहले जारी कर दिया जाएगा। एडमिट कार्ड जारी होने के बाद अभ्यर्थी विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर सकेंगे। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का पूरा स्टेप्स ऑफिशियल वेबसाइट पर दिया गया है। तो दोस्तों आप जाके वहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं कि कैसे आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। ठीक है, आगे देख सकते हैं दोस्तों Rrb NTPC phase seven चरण एग्ज़ाम की डेट जारी होने के बाद माना जा रहा है कि रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा group d के पदों पर भर्ती के लिए एग्ज़ाम डेट ऑफिशियल वेबसाइट पर जल्द जारी की जाएगी। तो दोस्तों जैसे ही Rrb NTPC का जो है दोस्तों फेज़ सेवन का चरण का एग्ज़ाम होगा, उसके बाद जो है जल्दी से group d का भी एग्ज़ाम डेट जारी कर दिया जाएगा। ऐसे में अभ्यर्थियों को सलाह है कि वे विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर समय समय पर चेक करते रहें। तो दोस्तों आपको क्या है, विभाग के वेबसाइट पर समय समय पर चेक करते रहना है, क्योंकि दोस्तों इसके भी अलग अलग फेज़ में एग्ज़ाम होंगे। तो दोस्तों और जो भी आपका एडमिट कार्ड है वो एग्ज़ाम से सिर्फ चार दिन पहले जारी किया जाता है। तो दोस्तों आपको इसके लिए काफ़ी अवेयर रहना पड़ेगा। तो दोस्तों आप चेक करते रहिएगा टाइम टाइम पर। आगे देखते हैं दोस्तों, वहीं सूत्रों की माने तो भर्ती बोर्ड की तरफ से group d के पदों पर भर्ती के लिए लिखित एग्ज़ाम 25 अगस्त से 15 सितंबर तक आयोजित किए जा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मैक्सिमम चांसेस है कि जो है एग्ज़ाम का जो डेट होगा आपका group d वालों का 15 अगस्त से 15 सितंबर के बीच में हो सकता है। इसका शेड्यूल ऑफिशियल वेबसाइट पर 20 जुलाई तक जारी किया जा सकता है। तो दोस्तों देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है बीस तारीख तक जो है बताया जा सकता है, बीस जुलाई तक कि आपका एग्ज़ाम कब तक होंगे। तो दोस्तों इसके लिए आप अभी से अवेयर रहिएगा और टाइम टाइम पर चेक करते रहिएगा। तो दोस्तों I hope कि मेरा ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिएगा और साथ ही दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सभी को मेरे तरफ से धन्यवाद।